संसद सत्र के चौथे दिन कोरोना महामारी को लेकर लोकसभा में चर्चा होते दिखी। इस दौरान एक ओर जहां विपक्षी सांसदों ने महामारी से निपटने में सरकार पर लापरवाही का आरोप लगाया, तो वहीं बीजेपी सांसदों ने इससे निपटने और टीकाकरण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बचाव किया। वहीं आज स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया इस चर्चा पर अपना जवाब भी देंगे। बता दें कि बीते दिन हुई चर्चा में विपक्षी सांसदों ने केंद्र सरकार को जमकर घेरा। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार पर बीजेपी और गैर बीजेपी राज्यों के बीच भेदभाव देखने को मिला है। शिवसेना के विनायक राउत ने पीएम केयर फंड से महाराष्ट्र को मिले वेंटिलेटर के काम नहीं करने की शिकायत की। उन्होंने ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर केंद्र सरकार से पूरे देश के लिए एक समान नियम बनाने की मांग की है। राउत ने वैसे अस्पतालों के खिलाफ सख्त कानून बनाने की मांग की जिन्होंने कोरोना की दूसरी लहर में लोगों से पैसा ऐंठने का काम किया है। वहीं केंद्र सरकार ने ये स्पष्ट करने की मांग की कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों को कब से टीके लगने शुरू होंगे। साथ ही कोविड टीके की बूस्टर या तीसरी खुराक पर सरकार की क्या नीति है। चर्चा के दौरान कांग्रेस, द्रमुक, तृणमूल कांग्रेस सहित कई विपक्षी दलों के सदस्यों ने सरकार को घेरते हुए कहा कि कोविड महामारी के कारण कोरोना वायरस संक्रमण से जान गंवाने वाले लोगों का पूरा आंकड़ा बताया जाए, उन्हें पर्याप्त मुआवजा देने की व्यवस्था भी की जानी चाहिए।